अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्लास सिक्स अपनी English Grammar की बुक देखिए, English Grammar and Composition। देखिए इसमें हम लोग अपना सिलेबस हाफ ईयरली का स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें पार्ट नंबर थ्री पढ़ चुके हैं, जिसमें lesson number nine, lesson number ten, lesson number eleven और ट्वेल्व, ये फोर चैप्टर्स हम लोगों ने पार्ट नंबर थ्री में क्लास सिक्स कंप्लीट करे थे। ठीक है, अब हम लोग को जो अपना ऐसे के लिए यानी हाफ ईयरली के लिए चैप्टर्स पढ़ने हैं वो हैं lesson number thirteen noun, lesson number fifteen gender, lesson number eighteen article और लास्ट है lesson number thirty five essay writing. तो सबसे पहले हम लोग जो स्टार्ट करेंगे वो है लेसन नंबर थर्टीन नाउन, ये है पेज नंबर एटीन पर। तो सभी लोग अपना पेज नंबर एटीन निकालें, लेसन नंबर थर्टीन। ठीक है स्टूडेंट्स, नाउन किसे कहते हैं? नाउन पहले हम लोग पढ़ चुके हैं क्लास सिक्स, आप लोग अपने प्रीवियस क्लासेस में। देखिए page number eighteen, lesson number thirteen, lesson name है नाउन, हिंदी में कहते हैं संज्ञा और उर्दू में कहते हैं इस्म। ठीक है, ये हो गया इंग्लिश में, ये हो गया हमारा हिंदी में, नेक्स्ट ये हो गया हमारा उर्दू में। पार्ट नंबर फोर लिखना है यहाँ पर, पार्ट फोर में हम पढ़ रहे हैं और यहाँ पर आप लोगों को सभी को डेट शो करनी है जब भी आप लोगों को ये वीडियो अपलोड होती है। नाउन यानी कि संज्ञा यानी कि इस्म। नाउन की डेफिनेशन देख लेते हैं सबसे पहले। A noun is the name of a person, animal, place, thing, quality, feeling etcetera. एक नाउन जो है वो किसी इंसान के नाम को, किसी जानवर के नाम को, किसी जगह के नाम को, नेम जो है वो सबके सामने लगेगा। पर्सन का नेम, एनिमल का नेम, प्लेस का नेम या किसी थिंग यानी किसी चीज़ का नेम, या किसी खासियत बताई जा रही हो वो, या कोई फीलिंग बताई जा रही हो और एटसेट्रा, यानी कि इसी तरह से और भी वगैरह यानी कि आदि। एटसेट्रा मतलब वगैरह यानी कि आदि, हिंदी में क्या कहते हैं आदि, और इंग्लिश वर्ड एटसेट्रा। तो a noun is the name of person, animal, place, thing, quality, feeling etcetera. Noun जो है वो किसी इंसान का नाम, किसी जानवर का नाम, किसी जगह का नाम, किसी चीज़ का नाम, किसी क्वालिटी का नाम, कोई क्वालिटी बताई जा रही है किसी की अगर खासियत, किसी की फीलिंग बताई जा रही है और एटसेट्रा, इन सभी के नाउन को, नामों को हम क्या कहते हैं नाउन। इनमें से कोई भी एक चीज़ हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि सभी हों। ठीक है, जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर काइंड्स ऑफ नाउन्स गिवन है, same page number, page number eighteen पर ही काइंड्स ऑफ नाउन यानी कि संज्ञा के प्रकार, काइंड मतलब प्रकार, ऑफ मतलब के और नाउन मतलब संज्ञा। फर्स्ट है हमारा प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन को हम हिंदी में कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। सेम पेज नंबर पर है, पेज नंबर एटीन पर। Proper noun is the name of a particular person, place और थिंग। प्रॉपर नाउन जो है वो किसी पर्टिकुलर प्लेस के लिए या पर्टिकुलर पर्सन के लिए या पर्टिकुलर चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है जैसे कि Rita is a good girl, तो रीता क्या है? Proper noun. Lata is a singer, तो लता क्या है? Proper noun. Delhi is a big city, Delhi क्या है? Proper noun. The Gita is a holy book, Gita क्या है? प्रॉपर, यानी प्रॉपरली हमें बताया जा रहा है वो हमारा किसमें आता है? प्रॉपर नाउन में आता है। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लास सिक्स नेक्स्ट देखिए second same page number, page number 18 पर ही सेकंड है कॉमन नाउन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। Common noun is a name given to every person. Common noun जो है वो हम हर पर्सन को, प्लेस को और चीज़ों को दे सकते हैं। जैसे कि Rita is a good girl, तो गर्ल जो है वो क्या है? कॉमन नाउन। अगर गर्ल का हमें नेम गिवन है, रीता जो है वो क्या है इसमें? प्रॉपर नाउन। तो गर्ल कोई भी हो सकती है लड़कियां, टीचर कोई भी हो सकता है, सिटी कोई सी भी सिटी हो सकती है, बुक कोई सी बुक हो सकती है, लेकिन पर्टिकुलरली अगर हमें उसका नाम बताया जा रहा है तो वो क्या है? प्रॉपर नाउन। तो ये है प्रॉपर नाउन और ये है कॉमन नाउन, यानी कि जातिवाचक संज्ञा। और प्रॉपर नाउन क्या था हमारा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट लास्ट से same page number, page number 18 पर ही नेक्स्ट देखिए, हाँ हम दोनों हम कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर 19 पर देखिए, थर्ड है कलेक्टिव नाउन, हिंदी में कहते हैं समूहवाचक संज्ञा। Collective noun is a name given to a whole group, यानी कि किसी भी चीज़ का ग्रुप हो पूरा मिलाकर, या किसी चीज़ का कलेक्शन हो, या किसी इंसान का कलेक्शन हो, किसी जानवर का कलेक्शन हो, उसको हम क्या कहते हैं? कॉमन नाउन। ठीक है, ये हमारा जैसे कि I belong to a good family, तो फैमिली में बहुत से लोग रहते हैं, फैमिली हमारा क्या हो गया? कलेक्टिव नाउन, सॉरी कॉमन नहीं, प्रॉपर नहीं, कलेक्टिव नाउन। नेक्स्ट सेकंड है our team who, sorry our team won the match, तो टीम क्या हो गया हमारा? Proper collective noun. You read in class 6, तो क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं, collective, collective noun. We are proud of the Indian army, army क्या हो गया? कलेक्टिव नाउन। ठीक है, बहुत से लोग होते हैं, तो किसी भी चीज़ का ग्रुप, किसी इंसान का ग्रुप, किसी जानवर का ग्रुप या किसी चीज़ के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? कलेक्टिव नाउन। ठीक है, next same page number, page number 19 पर ही गिवन है फोर्थ मटेरियल नाउन, हिंदी में कहते हैं पदार्थवाचक संज्ञा। मटेरियल नाउन जो है वो जैसे कि सोना है, चांदी है, मिल्क है, राइस है, ऑयल है, ठीक है, इन सब, ये सब हमारे किस में आते हैं? मटेरियल नाउन में आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है same page number, page number 19 पर ही फिफ्थ है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। एब्स्ट्रैक्ट नाउन में वो चीज़ें आती हैं जिसको हम सिर्फ और सिर्फ फील कर सकते हैं, अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं और ना ही उसको हम टच कर सकते हैं। जैसे कि वॉकिंग है, कोई चल रहा है तो हम उसके चलन को, उसके चाल को टच नहीं कर सकते। काइंडनेस है, ऑनेस्टी है, किसी की ईमानदारी हम टच नहीं कर सकते, छू नहीं सकते हैं। चाइल्डहुड है, बचपना, हम उसको छू नहीं सकते हैं। तो ऐसी चीज़ें सिर्फ हम उसको फील कर सकते हैं, टच नहीं कर सकते, ना ही देख सकते हैं, वो क्या कहलाती है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ठीक है, next same page number, page number 19 पर ही गिवन है आपको काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन क्या होते हैं? वो नाउन जिनको हम इजीली काउंट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर मेरे पास टेबल है, मैं जो कुर्सियां हैं और टेबल हैं, ठीक है, ये सब हमारे क्या हो गए, काउंटेबल। जैसे वाटर है, पानी, मिल्क, कोल्ड ड्रिंक, ये सभी चीज़ें हमारी अनकाउंटेबल जिनको हम काउंट नहीं कर सकते। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर ट्वेंटी पर। पेज नंबर ट्वेंटी पर नेक्स्ट आप लोगों को गिवन है अनकाउंटेबल नाउन जिसको हम काउंट नहीं कर सकते, ठीक है। Next same page number, page number twenty पर ही एक्सरसाइजेस देख लेते हैं। फर्स्ट है इसमें क्वेश्चन नंबर वन में ए कह रहे हैं pick out nouns from the following sentences. कह रहे हैं आपने ये डिफरेंट टाइप्स के नाउन्स पढ़े हैं, फाइव टाइप्स के, प्रॉपर नाउन, कलेक्टिव नाउन, ठीक है, कॉमन नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन और मटेरियल नाउन, फाइव टाइप्स के। उनमें से यहाँ पर चेक करिए ये कौन सा नाउन है। हमें नेमिंग नहीं करनी है, आइडेंटिफाई नहीं करना, सिर्फ बताना है नाउन कौन सा है। तो फर्स्ट मैंने देखा आई हैव टू बुक्स, यानी कि मेरे पास टू बुक्स हैं। तो टू जो है यहाँ पर कलेक्शन बता रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, कलेक्टिव नाउन, तो हमारा हो गया two. We saw a big crowd, बड़ा यानी कि big. This radio is mine, radio है, चीज़ है कोई, तो ये हो गया radio, R A D I O radio. Next fourth है I live in Meerut, Meerut में रहता हूँ मैं, मेरठ जगह है, तो ये हो गया प्रॉपर, प्रॉपर नाउन हो गया ना, मेरठ जगह है, मैं प्रॉपरली गिवन है, तो ये हो गया मेरठ। नेक्स्ट फिफ्थ है अ चाइल्ड इज प्लेइंग, तो इसमें क्या हो गया हमारा चाइल्ड, आ नहीं होगा, इसमें क्या हो जाएगा हमारा चाइल्ड, चाइल्ड यानी कि बच्चा। अब बच्चे का नाम नहीं गिवन है तो चाइल्ड हो गया, वो हमारा हो गया प्रॉपर नाउन। तो यहाँ पर सॉरी कॉमन नाउन, चाइल्ड में हमारा कोई भी हो सकता है, तो चाइल्ड क्या हो गया यहाँ पर हमारा common noun. Next same page number, page number twenty पर ही नेक्स्ट गिवन है B classify the following nouns. अब आप लोग को यहाँ पर नाउन्स गिवन है, इसमें से आप लोग को काउंटेबल और अनकाउंटेबल को क्या करना है यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करना है। जो काउंट कर सकते हैं उनको हमें ऊपर लिखना है और जो काउंट नहीं कर सकते उनको हमें यहाँ नीचे लिखना है, ठीक है। जैसे कि फर्स्ट है काउंटेबल, तो जिनको हम काउंट कर सकते हैं, फर्स्ट था मैन, हम इंसान गिन सकते हैं, सन सूरज गिन सकते हैं, सूरज सन भी मैंने ये कहीं लिखा है। नेक्स्ट है यहाँ सन। इंक पॉट, देखिए अगर इंक गिवन होता तो इंक हम काउंट नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ इंक पॉट गिवन है तो इंक की जो पॉट होती है शीशी, उसको हम काउंट कर सकते हैं। स्काई बादल आसमान को काउंट नहीं कर सकते, फ्लाई को काउंट नहीं कर सकते, ट्री पेड़ को काउंट कर सकते हैं, कार्ड को काउंट कर सकते हैं, राइस चावल को हम काउंट नहीं कर सकते, ट्रुथ किसी की ट्रुथनेस को हम काउंट नहीं कर सकते, उसकी ईमानदारी को, हेल्थ सेहत को काउंट नहीं कर सकते, रिवर नदी को काउंट नहीं कर सकते, सिटी यानी शहर हम काउंट कर सकते हैं, लाई झूठ, लाई मतलब झूठ, किसी को झूठ भी हम काउंट नहीं कर सकते। नेक्स्ट है सिस्टर, सिस्टर हम काउंट कर सकते हैं। ये हमारे हो गए काउंटेबल और नेक्स्ट हो गए हमारे अनकाउंटेबल, ठीक है। सेम पेज नंबर, नेक्स्ट है पेज नंबर ट्वेंटी पर ही सी है write the five kinds of noun. आपको फाइव काइंड्स लिखनी है यहाँ पर नाउन की। फर्स्ट था प्रॉपर नाउन, सेकंड है common noun, third collective noun, next fourth material noun और next fifth abstract noun. Next same page number, page number twenty पे यहाँ आपको डी गिवन है इसको कैंसिल कर दिए, ये करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ ये बॉक्स में वर्ड्स गिवन है, जो प्रॉपर है उनको प्रॉपर में लिखना है, जो कॉमन है उनको कॉमन में लिखना है, जो कलेक्टिव नाउन है उनको कलेक्टिव नाउन में लिखना है, जो मटेरियल नाउन है उनको मटेरियल नाउन में, और जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है उनको एब्स्ट्रैक्ट नाउन में। इसको करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी मर्जी, आप लोग चाहें तो इसको कर भी सकते हैं, ठीक है। पेज नंबर ट्वेंटी पर हम लोगों ने ये क्या पढ़ा है आज, पेज नंबर 18 से लेकर then page number 18, then page number 19 और पेज नंबर 20 के हाफ तक चैप्टर का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन किया था। Then same page number, page number 20 पर ही हम लोगों ने इसकी एक्सरसाइजेस को कंप्लीट किया था। पेज नंबर 18 पर हमने लेसन नंबर 13 स्टार्ट किया था। लेसन नेम था नाउन, हिंदी में कहते हैं संज्ञा, उर्दू में इस्म। पार्ट नंबर 4 ही था हमारा, यहाँ पर डेट शो करना है। अब 13 के बाद नेक्स्ट हमें कौन सा चैप्टर पढ़ना है, पढ़ना है कंटेंट्स में चेक कर लेते हैं। 13 के बाद हम लोग को लेसन पढ़ना है 15 जेंडर, पेज नंबर 24 पर गिवन है। यहाँ नेक्स्ट आ जाइए page number 24, lesson number 15, lesson name है जेंडर, हिंदी में हम कहते हैं इसको लिंग। पार्ट नंबर 4, जेंडर कितने टाइप्स के होते हैं? 4 टाइप्स के होते हैं, masculine gender, feminine gender, common gender और न्यूट्रल जेंडर। मैस्कुलिन में क्या आते हैं हमारे मेल, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो यानी इंसान हो या फिर वो जानवर हो, जितने भी मेल होंगे यानी बॉय होंगे, मेल होंगे, लड़का आदमी, वो हमारे किस में आएंगे? मैस्कुलिन जेंडर में। नेक्स्ट फेमिनिन जेंडर, फीमेल से क्लियर हो रहा है। फेमिनिन जेंडर में हमारे क्या आते हैं? फीमेल, ठीक है। जितनी भी फीमेल्स होंगी, या चाहे वो इंसान में हो चाहे वो जानवरों में, वो हमारे किस में आ जाएंगी? फेमिनिन जेंडर में। नेक्स्ट थर्ड होता है हमारा कॉमन जेंडर। कॉमन जेंडर वो होता है जिसमें हम डिफ्रेंशिएट ना कर पाएँ कि ये मेल है या फिर फीमेल है। जैसे कि मैंने बताया चिल्ड्रन यानी कि बच्चे, अब बच्चों में लड़कियां भी आ सकती हैं और लड़के भी आ सकते हैं, यानी कि बच्चा भी और बच्ची भी। नेक्स्ट है हमारा टीचर्स। टीचर्स में हमारे मेल भी हो सकते हैं और फीमेल्स भी। तो पेरेंट्स है, पेरेंट्स में हमारे मम्मी भी हो सकती हैं और फादर भी, ठीक है। कजिन्स, कजिन्स में हमारे मदर, सॉरी कजिन्स में हमारे ब्रदर और फा-, उम, सिस्टर दोनों हो सकती हैं। तो ये हमारे होते हैं कॉमन में, ठीक है, जिसको हम डिफ्रेंशिएट ना कर सकें कि ये वो मैस्कुलिन है या फिर फेमिनिन है। नेक्स्ट आते हैं न्यूटर। न्यूटर में हमारे क्या होते हैं? जो हमारी लाइफलेस चीज़ें हैं, यानी कि जिनकी कोई ज़िंदगी नहीं है, वो हमारे होते हैं न्यूटर, यानी कि नॉन लिविंग थिंग्स। जैसे कि पेन है, वुड लकड़ी, पेन, बुक, पेंसिल, ठीक है, लैम्प, फ़ोन, स्टैंड, ये सभी क्या हैं हमारे न्यूटर जेंडर हैं। ये 4 टाइप्स के हमारे जेंडर होते हैं। अब हम लोग एक्सरसाइज में देखेंगे कि मैस्कुलिन जेंडर को फेमिनिन में कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। पेज नंबर 24 पर मैंने एक्सप्लेनेशन किया है। नेक्स्ट पेज नंबर 25 पर हम इसका एक्सरसाइज देखते हैं। ए है इसमें देखिए, classify these words under the following headings.
देखिए यहाँ आप लोगों को बॉक्स में कुछ वर्ड्स गिवन हैं, इसमें से हमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। जो मैस्कुलिन जेंडर है उसको हमें मैस्कुलिन में लिखना है, जो फेमिनिन जेंडर है उसको हमें फेमिनिन में लिखना है, जो कॉमन जेंडर है उनको हमें कॉमन में, और जो न्यूटर है उनको हमें न्यूटर में, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट क्या बताया है मैस्कुलिन में, जैसे कि लॉर्ड, ठीक है। नेक्स्ट है नेफ्यू, टाइगर, शेफर। फेमिनिन में princess, mother bear, nun. Common में है parent, child, student, pup, cow, calf. Neuter में है पेन, गन, चेयर, शॉप। ये मैंने इन वर्ड्स, ये जो हमें यहाँ पर वर्ड्स गिवन थे, कितने वर्ड्स थे, four, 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 eight, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. यहाँ आपने सिक्सटीन वर्ड्स थे, यहाँ पर थ्री हैं, यहाँ पर फोर की जगह फाइव आ गए हैं। तो ये सिक्सटीन वर्ड्स को हमें मैस्कुलिन, फेमिनिन, कॉमन और न्यूटर में डिफ्रेंशिएट करना था, जो हमने यहाँ पर कर दिया है, ठीक है। Same page number, page number twenty five पर ही नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बी जो है, इसमें कह रहे हैं rewrite the following sentences after changing the gender of the noun. कह रहे हैं इस सेंटेंसेस में, सेंटेंसेस आप लोग के करेक्ट हैं, बस इस सेंटेंसेस में जेंडर जो है उसको हमें चेंज करना है। जो भी जेंडर है उसको हमने यहाँ पर क्या करना है, चेंज करना है, ठीक है। तो हम ये कर, कर कर देखते हैं। फर्स्ट है my brother has a cock, तो मैं ब्रदर, ब्रदर का जेंडर चेंज कर दूं सिस्टर, और कॉक यानी मुर्गी का जेंडर चेंज करके क्या कर दिया हमने, मुर्गी, तो ये हो गया हैन। नेक्स्ट है his sister has a goat, तो हिज का क्या हो जाएगा यहाँ हमारे पास हर, और सिस्टर का ब्रदर। नेक्स्ट है third, the king called the, ये एक है वर्ड पूरा, T H E the servant, तो किंग यानी राजा, मैं इसका क्या कर दूंगी queen, the king queen called the servant. Next fourth है प्लीज कॉल योर फादर, तो फादर का क्या हो जाएगा mother, please call your mother. ये हमारा हो गया question number B. Next same page number, page number twenty five पर ही सी गिवन है, change the following masculine noun into feminine, यानी कि यहाँ पर आप लोग को मैस्कुलिन नाउन्स गिवन है जिसको फेमिनिन में चेंज करना है। फर्स्ट देख लेते हैं हॉर्स, हॉर्स कहते हैं घोड़े को और घोड़ी को कहते हैं हम mare. Man, women, bull, cow, nephew भतीजे, नेफ्यू कहते हैं भतीजे को और नीस भतीजी। Tiger, tigress, doctor, doctress, landlord, landlady, lion, lioness, lad, lass. Lad का क्या होता है लेस। पेज नंबर 25 पर हम लोग का ये लेसन नंबर देखिए, पेज नंबर 24 से लेकर पेज नंबर 25 पर हम लोगों ने अपना लेसन नंबर 15, लेसन नंबर 15 क्या था, जेंडर, जिसको हम हिंदी में कहते हैं लिंग। पार्ट नंबर 4 में ही पढ़ा है ये हम लोगों ने स्टूडेंट्स, ठीक है, क्लास 6 और पार्ट यहाँ पर आप लोगों को सभी को डेट शो करनी है। लेसन नंबर 15 कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट कंटेंट्स में चेक करते हैं हम लोग को कौन सा चैप्टर नेक्स्ट पढ़ना है। देखिए 2 चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं। देखिए lesson number, uh, 13 noun, lesson number 15 gender. अब हम लोग लेसन नंबर 18 पढ़ेंगे आर्टिकल, पेज नंबर 33। तो पेज नंबर 33 निकालें सभी लोग।
देखिए page number thirty three, lesson number eighteen, lesson name है आर्टिकल। आर्टिकल को हम हिंदी में कहते हैं उपपद। यहाँ पर भी पार्ट नंबर फोर ही आप लोगों को शो करना है और यहाँ पर डेट शो करनी है। आर्टिकल्स पढ़ने जा रहे हैं यहाँ पर हम। आर्टिकल्स कितने होते हैं? टू टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट होता है हमारा इनडेफिनेट और सेकंड होता है हमारा डेफिनेट। इनडेफिनेट आर्टिकल्स में हमारे कौन कौन से आते हैं? ए और एन। और डेफिनेट आर्टिकल्स में हमारे कौन से आते हैं? द। अब ए का यूज़ कहाँ करते हैं हम? ए का यूज़, एन का यूज़, द का यूज़। देखिए तीनों ही चीज़ों का यूज़ हम, तीनों का ही मीनिंग है एक, लेकिन ए का यूज़ हम करते हैं कोई वर्ड अगर कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, एन का यूज़ हम करते हैं कोई वर्ड अगर वॉवेल से स्टार्ट हो रहा है, और डेफिनेट आर्टिकल में जो द आता है उसका यूज़ करते हैं किसी हम पर्टिकुलर चीज़ के लिए, किसी खास चीज़ के लिए। अब जब हम एक्सरसाइज में करेंगे तो ये हमें और अच्छे से क्लैरिफाई हो जाएगा। पेज नंबर थर्टी थ्री हम लोगों ने सिर्फ एक्सप्लेन देखा था। नेक्स्ट आ जाइए पेज नंबर थर्टी फोर पर, यहाँ हमें एक्सरसाइजेज गिवन है। इसमें फिल इन द ब्लैंक्स है विद सूटेबल आर्टिकल्स, यानी कि इन ब्लैंक्स को आर्टिकल से फिल करना है, ठीक है। इसमें फर्स्ट है the Bible is the sorry is dash holy book, dash Bible is dash holy book. तो मैंने बाइबल पर्टिकुलर चीज़ है, खास है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं खास होनी चाहिए वो, यानी कि यूनिक अलग एक सेपरेट होनी चाहिए, प्रॉपर होनी चाहिए। तो ये हो जाएगा the Bible is holy book, तो एक है ये, तो the Bible is a holy book. This, this is dash girl who meet, who met me, sorry, who met me in the market. तो कह रहे हैं ये एक ऐसी लड़की है, ये एक वो लड़की है जो मुझे मार्केट में मेट यानी कि मिली थी, मीट यानी मिलना और मेट सॉरी मेट मिली थी या मिला था, जो भी वर्क हो चुका है यानी कि, तो ये क्या हो जाएगा हमारा आ, यानी कि एक लड़की। एक चीज़ों के लिए हम हमेशा आ ही ए ही यूज़ करते हैं, ए जिसको हम आ पढ़ते हैं। थर्ड है Gandhi ji was dash honourable man. तो गांधी जी ऑनरेबल, देखिए इसमें हमारा वॉवेल नहीं है, कॉन्सोनेंट है, लेकिन एच की आवाज़ ना आके यहाँ पर ओ की आवाज़ आ रही है और ओ क्या होता है हमारा वॉवेल, इसलिए हम यहाँ पर एन यूज़ करेंगे। देखिए ऑनरेबल पढ़ते हैं हम तो यहाँ पर ए लिखते हैं, लेकिन इसको हम क्या पढ़ते हैं ऑनरेबल, तो ओ की आवाज़ आ रही है ऑन, ऑनरेबल या ऑनरेबल, तो ओ की आवाज़ आ रही है, ओ हमारा क्या होता है वॉवेल, इसलिए यहाँ पर ए ना आकर क्या आएगा एन। तो हो गया Gandhi ji was an honourable man. Next fourth है same page number, page number thirty four पर ही, dash sun rises in dash east and set in dash west. ये क्या हो जाएगा हमारा दी सन, सन पर्टिकुलर चीज है, the sun rises in the east and set in the west. ये तो आपने सेंटेंस भी सुना होगा, the sun rises in the east and set in the west, ठीक है। सन जो है वो ईस्ट से निकलता है, राइज यानी निकलता है, और सेट यानी डूबता है वो कहाँ पर, वेस्ट में, करेक्ट है ये। नेक्स्ट फाइव है dash dog is dash faithful friend. तो ये हो जाएगा a dog is a faithful, sorry animal, friend नहीं एनिमल। नेक्स्ट है सिक्स, एक डॉग है, सिंगुलर है, एक है। नेक्स्ट है six, her brother is dash honest man. तो ऑनेस्ट, ओ की आवाज़ आ रही है यहाँ पर, एच की नहीं है, तो ओ हमारा क्या है, वॉवेल, इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, एन। तो हो जाएगा her brother is an honest man. Next sixth है a dash sorry dash girl was beautiful. तो गर्ल लड़की है, एक है, तो यहाँ पर आ जाएगा अ गर्ल वॉज ब्यूटीफुल, यानी कि एक लड़की खूबसूरत थी। नेक्स्ट एट्थ है do you live in dash united family. देखिए यूनाइटेड, ठीक है, do you live in dash united family, तो यूनाइटेड ये हमारा क्या है, वॉवेल है, सॉरी यहाँ पर क्या आ जाएगा, एन। तो do you live in an united family, ठीक है। नेक्स्ट है eight sorry nine dash Punjab mail is led by dash N R. तो पंजाब पर्टिकुलर चीज़ है, तो यहाँ आ गया the, the Punjab mail is led by N R, ठीक है। ओ की हार नहीं है, ओ की आवाज़ आ रही है, ये क्या है, वॉवेल है, इसलिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, एन। नेक्स्ट है ten, dash rich are getting richer and dash poor are getting poorer. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, the rich are getting richer and the poor are getting poor, यानी कि जो अमीर हैं वो अमीर होते जा रहे हैं और जो गरीब हैं वो गमीर हो रहे हैं, गरीब होते जा रहे हैं। पेज नंबर थर्टी फोर पर यहाँ पर हम लोगों ने लेसन नंबर अपना देखिए पेज नंबर थर्टी थ्री से लेकर नेक्स्ट यहाँ पर हमने पेज नंबर थर्टी फोर पर चैप्टर नंबर एक्सप्लेनेशन और एक्सरसाइजेस कंप्लीट कर ली है। पेज नंबर थर्टी थ्री से स्टार्ट किया था, लेसन नंबर एटीन, लेसन नेम था आर्टिकल, हिंदी में हम इसको कहते हैं उपपद, पार्ट नंबर फोर में, ठीक है। यहाँ पर सभी को डेट शो करनी है। ये हमारा हो गया पेज नंबर थर्टी थ्री से थर्टी फोर तक कंप्लीट। अब नेक्स्ट फिर हम लोग कंटेंट्स में चेक करते हैं हम लोग को अब नेक्स्ट कौन सा चैप्टर पढ़ना है, जो लास्ट चैप्टर है हम लोग के सिलेबस का भी। देखिए लेसन नंबर थर्टी फाइव, देखिए हाफ ईयरली में मैंने क्या बताए थे, लेसन नंबर थर्टी नाउन जो हम लोगों ने पेज नंबर एटीन पर कंप्लीट करे हैं। Then lesson number fifteen gender जो हम लोगों ने पेज नंबर ट्वेंटी फोर से कंप्लीट करे हैं। Then lesson number eighteen article जो हम लोगों ने पेज नंबर थर्टी थ्री से कंप्लीट करे हैं। Then last आता है page number thirty five essay writing जो हम पेज नंबर एटी पर पढ़ेंगे, ठीक है। तो सभी लोग students class six page number eighty निकालिए। लास्ट है हम लोग का, देखिए पेज नंबर यहाँ पर है एटी, लेसन नंबर थर्टी फाइव, ये भी हम लोग का क्या है, part number, part number four. Lesson name है ऐसे राइटिंग। ऐसे लिखना है। देखिए यहाँ पर आप लोग को कई ऐसे गिवन है। फर्स्ट है पोस्टमैन, सेकंड है यहाँ पर इंडियन फार्मर, पेज नंबर एटी पर टू है, पेज नंबर एटी वन पर यहाँ थर्ड है a great leader Mahatma Gandhi. Next same page number eighty one पर ही गिवन है फोर्थ माई विलेज। ये आप लोग को फोर, आई थिंक फोर ही ऐसे सिर्फ गिवन है, जिसमें से मैं आप लोग को टू ऐसे बता देती हूँ जो मैं एग्जाम में दूंगी। दो में से आप लोग को एक हाफ ईयरली के लिए यानी अपने लर्न करना है और जो बाकी के टू ऐसे हैं उसको हमने अपने फाइनल में पढ़ना है, ठीक है। तो हम लोग देखिए टू ऐसे हम लोग कौन कौन से पढ़ेंगे, पेज नंबर एट्टी पर आ जाइए। यहाँ पर लेसन नंबर सॉरी ऐसे टू है एन इंडियन फार्मर, ये आप लोग को एक या तो ये लर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ आ जाइए पेज नंबर एट्टी वन पर, ऐसे है three a great leader Mahatma Gandhi. इन दोनों में से आप लोग को यानी कि एसे नंबर टू और एसे नंबर थ्री में से आप लोग को कोई भी एक ऐसे याद लर्न करना है बहुत अच्छे से एग्जाम के लिए। आप लोग को एटलीस्ट टेन लाइन्स उसमें लिखनी होंगी, ठीक है। यहाँ पर हम लोग का जो हाफली का जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो रहा है। जिसमें मैंने क्या बताया है, यहाँ पर ऐसे आप लोग को ज़रूर ज़रूर कंपलसरी लिखने हैं। दोनों ही ऐसे मैं आप लोग को गिवन दूंगी, दोनों में से चॉइस होगी, आप लोग को कोई एक कंप्लीट करना है। तो अगर आप लोग को पेज नंबर 80 वाला इजी लग रहा है सेकंड नंबर पर एन इंडियन फार्मर, तो आप लोग ये याद कर सकते हैं। अगर इसमें सपोज टेन लाइंस नहीं है तो जितनी लाइन्स है उतनी ही आप लोग को लिखनी है, ठीक है। अगर टेन से ज़्यादा है तो सिर्फ हमें टेन लाइन्स ही लिखनी है, लेकिन कंप्लीट सेंटेंस करने के बाद पेज नंबर एट्टी वाला याद कर लीजिए सेकंड नंबर पर एन इंडियन फार्मर, या फिर पेज नंबर 81 पर गिवन है थर्ड नंबर पर अ ग्रेट लीडर महात्मा गांधी। इन दोनों में से आप लोगों को कोई भी एक ऐसे लर्न करना है। यहाँ पर हम लोग का जो हाफ ईयरली का सिलेबस था वो कंप्लीट हो गया है। देखिए क्या क्या सिलेबस था हाफ ईयरली में, लेसन नंबर नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व जो हम लोगों ने पार्ट नंबर थ्री में कंप्लीट किया है। Next lesson number thirteen, four, sorry fifteen, eighteen और थर्टी फाइव हम लोगों ने पार्ट नंबर फोर में कंप्लीट किया है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग का हाफ ईयरली का वर्क कंप्लीट हो गया है। यहाँ तक सभी को अपना वर्क कंप्लीट करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। Thank you.